हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sahosoft Solutions पर। और आप देखना शुरू कर चुके हैं React 18 का फुल tutorial सीरीज। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि how to loop in JSX, यानी कि JSX के अंदर हम लोग लूप कैसे चलाएं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट एनी डिले। चलते हैं हम लोग अपने VS Code पर। तो आ चुके हैं हम लोग अपने डेस्कटॉप पर। ओपन करता हूँ VS Code। ये कोड मैं हटा देता हूँ, पिछले वीडियो का कोड है, अगर आप लोग देख रहे होंगे, फॉलो कर रहे होंगे। इस, इस डेमो डॉट एच टी एम एल का कोई काम नहीं है, हमने पिछले वीडियो में बनाया था, हटा दिया हमने। ठीक है, यहाँ पर मेन, मेन डॉट जेएसएक्स के अंदर क्या है, ऐप कंपोनेंट, जिसको हमने डिफॉल्ट इंपोर्ट किया हुआ है। तो यहाँ पर मैं एक एक्सपोर्ट डिफॉल्ट फंक्शन बनाता हूँ और नाम देता हूँ कि ऐप। ठीक है, और इसके अंदर मान लीजिए कि मेरे पास यहाँ पर क्या है कि रिटर्न, ठीक है, रिटर्न कर दिया। इसके अंदर सपोज कर लीजिए मैंने फ्रेगमेंट यूज कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि एक एच टू ले करके और देता हूँ क्या, और लूप लिखता हूँ क्या, लूप इन JSX, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इतना देखेंगे, इसको अगर मैं रन करके दिखाऊं तो आप लोगों को दिखेगा। टर्मिनल ओपन कर दिया हमने और N, N P M run dev से ये रन करेगा डेवलपमेंट मोड में। इसका पाथ मैंने क्या कर लिया, कॉपी, इसको थोड़ा सा और नीचे कर लेता हूँ, ओपन करता हूँ ब्राउजर, पेस्ट। ठीक है, देख लीजिए क्या आ गया, लूप इन JSX। F12 कर लीजिए कि मेरा आदत है क्या कि मैं कंसोल को जरूर फॉलो करता हूं, क्योंकि जब आप डेवलपमेंट कर रहे होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर केवल आउटपुट मत देख लीजिए, देखा करिए आप कंसोल को भी देखा करिए कि यहाँ पर कोई एरर वगैरह तो नहीं है। ठीक है, देख लीजिए। अब सपोज के लिए मुझे इसमें क्या करना है, लूप वगैरह चलानी है। ठीक है, तो लूप चलाने के लिए हम यहाँ पर कुछ डेटा रेडी कर लेते हैं। मैंने कॉन्स्ट लिया, नेम से ले लिया। ठीक है, इसमें कुछ एलिमेंट ले लेता हूँ मैं। ठीक है, जैसे मैंने दे दिया क्या, अजीत, चंदन, पवन और समीर कर दिया। ये चार नेम हमने डाल दिया। मैं चाह रहा हूँ क्या कि ये चारों नेम यूएल और एलआई में लूप चल करके यूएल और एलआई के फॉर्मेट में यहाँ पर एचटीएमएल के अंदर जाकर के रेंडर हो जाए। ठीक है, तो क्या करना पड़ेगा, सबसे जो पहला तरीका वो क्या है कि मैं यहाँ पर एक वेरिएबल लूँ, नाम देता हूँ क्या, name, name name e name list कर देता हूँ, नेम लिस्ट। ठीक है, और यहाँ पर मैंने एक एरे ले लिया। ठीक है, और क्या कर दिया, बंद कर दिया। ठीक है, यहाँ पर मैं फॉर लूप ले लेता हूँ। ठीक है, फॉर लूप से मैं इसको कर रहा हूँ। ठीक है, लेट लिया आई और इसमें डाल दिया क्या हमने जीरो, और आई लेस देन क्या नेम्स, जो हमने नेम्स लिया हुआ, नेम्स डॉट लेंथ, कहाँ तक चलना चाहिए लूप, जितना एलिमेंट में लेंथ है वहां तक चलना चाहिए। ठीक है, और आई प्लस प्लस। ठीक है, और क्या करूंगा, इस एरे में डालते जाऊंगा, क्या इस एरे में डालते जाऊंगा, क्या डालूंगा <clears throat> तो एल आई।
एल आई डालूंगा, ठीक है। एल आई में क्या एक्सप्रेशन लिया मैंने और यहाँ पर क्या डालूंगा, names index of, names index of I. तो जो चूंकि ये जीरो से लेकर के इस जितना इसमें एलिमेंट है वहां तक चलेगा, ठीक है। तो नेम्स में क्या डालूंगा मैं, ले लिया मैंने क्या, आई का वैल्यू, आई में पहले बार में क्या आएगा जीरो, तो ये नेम्स एरे है, एरे इंडेक्स ऑफ जीरो, तो क्या मिलेगा हमें यहाँ पर अजीत मिल जाएगा, ठीक है। देख लीजिए इतना करा हमने, और क्या करूंगा मैं अब ये यहाँ पर क्या करेगा, यहाँ पर एक दो तीन चार एलिमेंट है, तो चार एल आई बना बना करके इसमें एरे में पुश करना है हमने, ठीक है। तो इतना dot P U S H push, ठीक है, तभी तो उसमें चार एलिमेंट आएगा, चार एल आई बनेगा, हमने पुश कर दिया, ठीक है। अब क्या करूंगा, यहाँ पर इस चूंकि इस एरे में है, ठीक है, और यहाँ पर मैं लेकर के आता हूँ और यूएल लिया, यूएल, और इस यूएल के अंदर एक्सप्रेशन लिया और यहाँ पर ही डाल दिया। तो इसमें क्या था, इसमें चार एल आई, चार एल आई था, जस्ट ये बाइंड हो जाएगा। देख लीजिए अगर मैं यहाँ पर आऊंगा, देख लीजिए अजीत, चंदन, पवन, समीर, यूएल में बाइंड हो गया ना, यूएल और एल आई में। अगर आप इसका कोड भी देखिएगा, देख लीजिए यूएल, देख लीजिए एल आई है ना, एल आई, एल आई, चार एल आई है, हो गया, बाइंड हो गया, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ अगर आप यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पर एरर भी है। क्या एरर, वार्निंग मैसेज आ रहा है क्या, कि each child in a list should have a unique key props, ठीक है। अभी इस एरर के बारे में अभी आप लोग मत समझिए, ठीक है, क्योंकि अभी बहुत दूर की बात है ये चीज, ठीक है, इतना समझ लीजिए, ठीक है। मैं सब कुछ को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन थोड़ा सा अभी टॉपिक को समझने में, इस टॉपिक को अच्छे तरीके से समझने में टाइम लगेगा आपको अभी, ठीक है। तो अभी मान चलिए कि ये ये क्या बोल रहा है कि जो चीज जो चीज एक लूप के थ्रू जनरेट हो रहा है, ठीक है, वो क्या हो रहा है, एल आई जनरेट हो रहा है, ठीक है, यानी कि ये रिपीटेड कोड बन रहा है, एल आई के अंदर ये नेम, एल आई के अंदर ये नेम, ठीक है। तो इसमें आपको एक की प्रॉप्स पास करना है, की लिखना है ऐसे, और इसमें आपको कोई वैल्यू देना है। तो हम इसमें वैल्यू क्या दे देते हैं, मान लीजिए मैंने वैल्यू दे दिया यही, कॉपी और ये paste, sorry names index of I दे दिया हमने। ऐसा इसलिए क्योंकि जो कंपाइलर है रिएक्ट का, उसको इन सारे एल आई को डिफ्रेंशिएट करने में दिक्कत ना हो, क्योंकि अगर हम इसमें अगर कोई भी यूनिक, देखिए ये क्या यूनिक की होना चाहिए, यहाँ पर जो आप की में जो भी वैल्यू दीजिएगा वो यूनिक होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा इसलिए इसलिए करना पड़ता है क्योंकि ये चूंकि ये चूंकि क्या ये लूप के अंदर एल आई बन रहा है, जो टैग है एल आई टैग, ये लूप के थ्रू बन रहा है, तो यहाँ पर दो, दस, पचास, बीस, सौ, दो सौ, पाँच सौ बन सकता है, ठीक है। तो रिएक्ट का, का जो कंपाइलर है रिएक्ट का, उसको कंफ्यूजन ना हो, उसको इसको रेंडरिंग करने में, फर्दर अपडेट करने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। वो क्या दिक्कत है, क्या इशू होता है, ठीक है, कंपाइलर लेवल पर, ठीक है, उसको हम लोग अभी आगे बात करेंगे। अगर आप यहाँ पर की नहीं पास करते हैं, ठीक है, तो आपका ही परफॉर्मेंस जो है ना कोड का वो स्लो हो जाएगा, ठीक है। तो इसको समझने के लिए थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, अभी आपको पेशेंस रखिए, आगे हम सब कुछ समझाएंगे, ठीक है। अभी आप मांगे चलिए कि इसमें हमने की प्रॉप्स पास करना होता है, ठीक है। अभी आप की, आपको अभी प्रॉप्स के बारे में भी आइडिया नहीं है, टेंशन मत लीजिए। अभी आप यहाँ पर समझिए कि एल के अंदर हमें एक एट्रीब्यूट पास करना होता है जिसका नाम क्या है, की, जिसके अंदर हमें एक एक हमें यूनिक वैल्यू पास करना होता है, यूनिक वैल्यू, ठीक है। तो अभी हमने नेम इंडेक्स ऑफ आई, तो ये यूनिक आएगा ना, पहली बार में अजीत इसमें आएगा, दूसरी बार में चंदन, पवन, समीर, ठीक है। देख लीजिए अब वो एरर नहीं आएगा, देख लीजिए एरर है, एरर नहीं है, ठीक है। अगर डिस्टिंक्ट नहीं रहेगा, जैसे मान लीजिए कि अगर हम इसमें कोई एक आ, सेम वैल्यू दे देता हूँ, यहाँ पर की में मैंने दे दिया क्या, आ, दे दिया वन, अब वन तो सबके लिए है ना, जितना बार ये लूप चलेगा हर बार की में वन ही जाएगा, तो देख लीजिए एरर देगा, वही वाला वार्निंग, वही वाला वार्निंग दे रहा है, देख रहे हैं, encounter two children with the same key one, बोल रहा है ना कि मल्टीपल चिल्ड्रन का वैल्यू का की का जो वैल्यू है वो वन ही है, ठीक है। तो ये कोड सही नहीं है, ठीक है। कमेंट पेस्ट, देख लीजिए। अब आप यहाँ पर सपोज कर लीजिए कि मैंने यहाँ पर दे दिया एक और डुप्लीकेट नेम, मैंने यहाँ पर दे दिया अगेन एक चंदन नाम दे दिया, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पर दो बार चंदन आ जाएगा ना, ये चंदन ये चंदन, अब ये डुप्लीकेट हो जाएगा, तो इसको भी ये बताएगा, एरर देगा, देख लीजिए इसको भी एरर दे रहा है। क्या एरर दे रहा है कि encounter two children with the same key Chandan, Chandan नाम से दो की यहाँ पर बन रहा है, चंदन नाम से दो की यहाँ पर जनरेट हो रहा है, ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान में रखिए, क्योंकि देखिए अब यहाँ पर एलिमेंट को अगर आप बाइंड कर रहे हैं तो एलिमेंट में भी डुप्लीकेट डुप्लीकेट होगा तो यहाँ पर दिक्कत हो जाएगा। तो हमें यहाँ पर ऐसा वैल्यू पास करना होता है की के अंदर जो हमेशा यूनिक हो। तो यूनिक क्या रहेगा, आई का वैल्यू। डायरेक्टली हम यहाँ पर क्या डाल देंगे, केवल आई। अब आई का वैल्यू बताइए, यहाँ पर कभी भी डुप्लीकेट होगा नहीं, देख लीजिए काम हो जाएगा। रिफ्रेश कर लीजिए, देख लीजिए, देख लीजिए कोई एरर नहीं, कोई एरर है, कोई एरर नहीं है। अब डुप्लीकेट ये हो ही नहीं सकता आई का वैल्यू, ठीक है। तो ये तो ये आपका हमने फॉर लूप के थ्रू इसको लूप चला करके आप लोगों को दिखाया। दूसरा जो अप्रोच है वो क्या है, देखिए अब हम ये और जो अप्रोच है इसको यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। हम डायरेक्टली क्या करते हैं कि मैप के थ्रू आप लोगों को करके ये चीज दिखाता हूँ, ठीक है, मैप मैप मेथड के थ्रू, ठीक है। तो ये हटाया मैंने और यहाँ पर मैं सिंपली क्या लेता हूँ, मान लीजिए जेएसएस के अंदर ही ले लेता हूँ यहीं पर एक एक्सप्रेशन, और इसके अंदर क्या यूएल, कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और इस यूएल के अंदर, इस यूएल के अंदर सॉरी यहाँ पर, यहाँ पर एक्सप्रेशन नहीं चाहिए मुझे, यहाँ पर एक्सप्रेशन नहीं चाहिए मुझे, यहाँ पर यूएल लेना है। यूएल के अंदर क्या एक्सप्रेशन, जहां पर मुझे डायनेमिक कोड करनी है, ठीक है, ले लिया हमने। और यहाँ पर हमारा जो डेटा वो किस में है, नेम्स में है, तो नेम्स डॉट क्या मैप, ठीक है, मैप एक मेथड है, ठीक है। आप इसमें क्या ले लीजिए, आप इसमें यहाँ पर दे दीजिए क्या, वैल्यू, और यहाँ पर इंडेक्स, ठीक है, टेंस टू करली ब्रेसेस, ठीक है। देख लीजिए अब ये क्या है, एक एरो फंक्शन है, ये एरो फंक्शन है। एरो फंक्शन में जब भी आप करली ब्रेसेस देते हैं ना, तो आपको यहाँ पर रिटर्न लिखना जरूरी होता है। रिटर्न नहीं लिखिएगा तो ये कुछ भी रिटर्न नहीं करेगा। मैंने रिटर्न लिख दिया, अब मुझे क्या रिटर्न करानी है, मुझे एल आई को रिटर्न करानी है, करा दिया। अब एल आई के अंदर क्या वैल्यू बाइंड करनी है, आप यहाँ पर लिखेंगे क्या, ये जो वैल्यू है, इसी वैल्यू में क्या आएगा, जिस जिस एरे पर आपने मैप चला चलाया हुआ है वही उसी का एक एक एलिमेंट करके यहाँ पर आएगा। एक बार ये इंटरनली लूप चलाएगा तो पहले बार में वैल्यू में अजीत मिलेगा, दूसरी बार चलेगा तो इसमें चंदन मिलेगा, इस तरीके से, और उसका इंडेक्स नंबर मिलेगा। पहली बार में वैल्यू में क्या मिलेगा, अजीत, और इंडेक्स में क्या मिलेगा, जीरो। दूसरी बार इसका लूप चलेगा तो क्या मिलेगा, वैल्यू में चंदन और इंडेक्स में वन, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या बाइंड कर देंगे कि मैं वैल्यू या इंडेक्स, वैल्यू करेंगे तो वैल्यू देख लीजिए चंदन चंदन दो बार है, डुप्लीकेट हो जाएगा, तो की में क्या बाइंड करेंगे, इंडेक्स, हो गया। देख लीजिए कोई एरर नहीं आएगा अब, और ये लूप बाइंड भी कर देगा, देख लीजिए, ठीक है। अगर आप ध्यान दीजिएगा, अगर आप एरो फंक्शन ले रहे हैं, अगर आप एरो फंक्शन यहाँ पर ले ले रहे हैं, ठीक है, मैंने यहाँ पर एरो फंक्शन लिया हुआ है और करली ब्रेसेस दे दिया हुआ है मैंने, अगर मैं यहाँ पर रिटर्न नहीं करूंगा तो ये कुछ भी रिटर्न नहीं करेगा। देख लीजिए कुछ भी डेटा यहाँ पर नहीं आएगा, नहीं बनेगा, ठीक है। इस बात का आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो क्या करना है, ये आपका बेस्ट कोड है, यहाँ पर आपको रिटर्न लिखना ही लिखना है, लिखना है रिटर्न, रिटर्न लिख दीजिएगा, ये कोड चलेगा। अगर आप चाहते हैं कि मुझे ये रिटर्न ना लिखना पड़े, ठीक है, तो देख लीजिए अगर हम मल्टी लाइन नहीं, नहीं लिखेंगे, यहीं पर हम ये डाल देंगे। जब करली ब्रेसेस लिखेंगे तभी आपको लिखना पड़ेगा क्या, तभी आपको ये चीज मैं यहीं पर कर देता हूँ, सिंगल लाइन लीजिएगा, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। जब आप करली ब्रेसेस लिखते हैं तो एरो फंक्शन के अंदर करली ब्रेसेस हम लोग तब लिखते हैं जब हमें मल्टीपल लाइन लिखना होता है। तो मल्टीपल लाइन में हमें रिटर्न लिख करके बताना होता है कि हम क्या रिटर्न कर रहे हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पर मल्टी लाइन लिख ही नहीं रहा हूँ, मल्टी लाइन लिखने के लिए मुझे करली ब्रेसेस का यूज करना पड़ता है, मैं यहाँ पर करली ब्रेसेस लिख ही नहीं रहा हूँ, तो मुझे यहाँ पर रिटर्न लिखने की जरूरत नहीं है। आउटपुट आपका देख लीजिए यहाँ पर आएगा, आउटपुट यहाँ पर आपका आएगा, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसमें लोग गलती क्या करते हैं, यहाँ तक तो समझ में आ गया ना कि अगर हमें एरो फंक्शन के अंदर अगर मल्टीपल लाइन लेना होता है, मान लीजिए कि हमने यहाँ पर कल को अगर यहाँ पर मैं एक वेरिएबल वेरिएबल लेना चाहता हूँ वैर और ए ए में डाला हमने टेन, ये नहीं कर सकता क्योंकि ये मल्टीपल लाइन हो गया, मल्टीपल लाइन एक एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तो ये सपोर्ट नहीं करेगा। अगर मल्टी लाइन लिखनी है तो आपको यहाँ पर एक करली ब्रेसेस देख लीजिए, करली ब्रेसेस यहाँ पर देना पड़ेगा, तब जाकर के देख लीजिए चल जाएगा।
अब ये चलेगा तो अब ये मल्टी लाइन में आपको बताना पड़ेगा ना कि किसको आप रिटर्न कर रहे हैं। देख लीजिए आउटपुट कुछ नहीं आएगा और एरर भी कुछ नहीं है, तो आप यहाँ पर बताएंगे क्या रिटर्न, क्या करना है रिटर्न, इसको करना है रिटर्न, तो आप यहाँ पर रिटर्न लिखिए, रिटर्न इतना, देख लीजिए चल जाएगा, ठीक है। तो जब अगर आप पैसे लिख रहे हैं तो इसको आप, आप क्या कर लीजिए, सजा लीजिए, कैसे, फॉर्मेटिंग कर लीजिए, रीडेबिलिटी होनी चाहिए ना, इसको आप ऐसे नीचे कर लीजिए और रिटर्न को आप ऐसे नीचे कर लीजिए, इसको आप ऐसे ब्रेक कर लीजिए, यही तो समझाया मैंने ऊपर जस्ट, ठीक है। देख लीजिए, आई बात समझ में, देख लीजिए। अब अगर आप ये नहीं लिखिएगा, देख लीजिए नहीं लिख रहे हैं हम, करली ब्रेसेस, ये मल्टी लाइन अलाउ ही नहीं कर रहा है, अलाउ नहीं करेगा, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। एरो फंक्शन के साथ अगर आप मल्टी लाइन लिख रहे हैं तो आपको करली ब्रेसेस लिखना पड़ेगा, और करली ब्रेसेस आपने लिख लिया तो आपको अगर कुछ रिटर्न करना है तो उस लाइन पर आपको रिटर्न लिखना पड़ेगा जिसको आप रिटर्न करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो I think आप लोगों को समझ में आया होगा कि हम लोग जेएसएक्स के अंदर लूप कैसे चलाएंगे, ठीक है। जेएसएक्स के अंदर हम लोग लूप, हम लोग लूप कैसे चलाएंगे, ठीक है। तो अगर फिर भी अगर आप लोगों के mind में अगर कोई भी डाउट होगा तो आप लोग वीडियो के कमेंट में कमेंट कर लिए, ठीक है, जहां पर कि हम आप लोगों को आ, कमेंट करके आपका सॉल्यूशन प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। देख लीजिए एक एग्जांपल मैं इसका और करा देता हूँ, क्या इसको अगर क्लास बेस्ड में चेंज करना हो तो हम क्या करेंगे, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट क्लास, क्या करना है, कुछ नहीं करना है, यहाँ पर एक्सटेंड और यहाँ पर क्या कंपोनेंट, कंपोनेंट को इंपोर्ट कर दीजिए, ऊपर कहीं इंपोर्ट हो गया होगा, इसको हम नीचे लेकर के आ जाते हैं, कट, और यहाँ पर डाल दिया मैंने, क्या कर दिया, पेस्ट, ठीक है। और इसको आप यहीं रहने दीजिए, और इसको क्या है, आर एन डी या render method, curly braces start, और यहाँ पर करली ब्रेसेस बंद हो गया, ठीक है। अब इसको क्या करना हमने, ये हटा दूंगा मैं, डायरेक्टली यहाँ पर रख रख देता हूँ मैं। और ये नेम्स को एक्सेस करने के लिए क्या है, क्लास बेस्ड है तो दिस डॉट इतना, देख लीजिए चलेगा, आउटपुट में कोई अंतर नहीं आएगा, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, देख लीजिए कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो क्लास बेस्ड में भी मैंने करके दिखा दिया, ठीक है। तो ये सब आ, जो हमने सिखाया यहाँ पर लूप, ठीक है। अब लूप के लिए आपको आप अपना एग्जाम्पल लीजिए और प्रैक्टिस कर लीजिए, अगर आप करना चाहते हैं प्रैक्टिस तो, ठीक है, कि मैप के साथ कैसे करेंगे, फॉर के साथ कैसे करेंगे, ठीक है। अपना डेटा बनाइए और अपना लूप चला करके देखिए कि कैसे लूप चलेगा, ठीक है। आगे चल करके आप लोगों को हर चीज़ यहाँ पर डीपली हम लोग पढ़ाएंगे, ठीक है। तो अभी जस्ट आप लोग यहाँ पर सीखिए कि लूप कैसे चला, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, ताकि जैसे ही हम लोग कोई लेटेस्ट वीडियो डालें तो आपके पास तुरंत उसका नोटिफिकेशन पहुंचे। तो मिलते हैं हम लोग JSX के ही लास्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए थैंक यू सो मच।